नैंतारा पर क्यों धनुष ने किया है 10 करोड का केस हाली में अक्टरिस की लाइफ और करियर पर-based documentary नैंतारा Beyond The Fairytale इस documentary के रिलीज होते ही आक्टरिस की मुश्किलें बड़ती नजर आई एह दरसल साउथ के सूपर स्टार धनुष ने इस डॉक्यूमेंटरी पर 10 करोड का कॉपी राइट केस ठोग दिया है जिसके बाद नैन तारा का इस पर गुसा फूटा है आक्टरिस ने क्या कहा है चली आपको बताते हैं वर आपको बता दी नैन तारा ने एक ओपन लेटर के जरिये धनुष पर भड़ास निकाली है इसके लिए आक्टरिस ने कुछ ही देर पहले सोशल मीडिया पर एक पोस्ट को शेयर किया जिसमें साउथ के सूपर स्टार धनु पाद ही नेट्फ्लिक्स पर आई डॉक्यमेंटरी नैन तारा बियोंड दा फेरी टेप इसमें धनुष के फिल्म नानुम रावडी धान से तीन सेकंड की क्लिपिंग का इस्तिमाल करने के लिए मेकर्स पर दस करोड का कॉपी राइट केस ठोग दिया है हाला कि उन्होंने धनुष से इसकी परमीशन ली थी लेकिन उन्होंने इसके लिए मना कर दिया था और इसके बजाए फिल्म के सेट से बिहाइंड दा सीन इस्तिमाल करने के लिए उन्हें कानुनी नोटिस बेजा गया है तो वही नैंतारा नहीं अपने ओपन लेटर में लिखा कि कई बार रिक्विस्ट करने के बाद भी आपने नानम राउडी धान के सौंग या सीन कट्स और फोटोज को यूज करने की परमीशन नहीं दे थी और इसके लिए हमने लंबा इंतिजार भी किया उनकी डॉक्यूमेंटरी में यूज किये गए सीन लोगों के फोन से शूट किये गए और आपने इस पर भी आपत्ती जता दी अक्ट्रिस ने आगे लिखा है इससे पता चलता है कि ये आपको अब तक का सबसे नीचला इस्थर है और ये आपके कैरेक्टर के बारे में बहुत कुछ बताता है उन्होंने कहा कि वो कानूनी नोटिस का उचित जवाब देंगी आक्ट्रिस ने लिखा कि मुझे आपका कानूनी नोटिस मिल गया है और हम भी कानूनी तरीके से ही इसका सही जवाब देंगे तो वही नैंतारा का जैसे ये पोस्ट सामनी आया सोशल मीडिया पर हलचर मच गए हाला कि खबर लिखे जाने तक धनुष ने इस पर कोई रियाक्शन नहीं दिया है वहला आपके कहना चाहते हैं इस पूरे मुद्धर को लेकर कॉमेंट करके अपनी राय बताइए इसी तरह टीवी और बॉलीवोड से जुड़ी हुई देड़ सारी अपडेट के लिए जल्दी सा हमारे चानल सलमी मीड को सब्सक्राइब करें